प्रस्तुत है पाठ चौदह। जर्मनी में नाजीवाद, द्वितीय का शेष भाग। सितंबर 1930 में सोशल डेमोक्रेट घटकर छियासी लाख हो गए, जबकि साम्यवादी मत बढ़कर छियालीस लाख हो गए। नाजी मत भी भयंकर रूप से बढ़कर चौसठ लाख हो गए। जुलाई 1932 में सोशल डेमोक्रेट और घटकर 80 लाख कम्युनिस्ट बढ़कर तिरपन लाख और नाजी अत्यधिक बढ़कर एक करोड़ सैंतीस लाख हो गए। नवंबर 1932 के चुनाव में सोशल डेमोक्रेट मत फिरकर घटकर बहत्तर लाख और साम्यवादी दल कम्युनिस्ट पार्टी बढ़कर 60 लाख हो गए। वो आंकड़े बताते हैं कि जहाँ दोनों वामपंथी दलों, साम्यवादी कम्युनिस्ट और सोशल डेमोक्रेट दलों के प्राप्त मत कमोबेश नियत रहे। 1928 में एक करोड़ से 24 लाख तथा एक करोड़ बत्तीस लाख बाद में चुनाव में वही नाजी मत इस काल में 1928 में मात्र 8 लाख मतों से बढ़कर जुलाई 1932 में एक करोड़ सैंतीस लाख तक पहुँच गए। यद्यपि हिटलर की सत्ता प्राप्ति के पहले के अंतिम चुनाव नवंबर 1932 में उसको 20 लाख वोट कम मिले थे। इन आंकड़ों से ये भी पता चलता है, जहाँ नाजियों ने दक्षिणपंथी दलों को समाप्त कर तथा नए मत प्राप्त कर भारी सफलता प्राप्त की, वहीं दोनों वामपंथी दल नए मतों को न प्राप्त कर सके। इससे पता चलता है कि वो न तो मध्य, निम्न मध्य वर्ग का, न ही नवयुवक मतदाताओं का विश्वास पा सके। तो भी साम्यवादी दल के मतों में धीमी वृद्धि से ही शासक वर्ग को बहुत चिंता हुई और उन्होंने नाजियों को सत्ता देने की कोशिश की, जिससे उनके हितों के सुरक्षित रहने की गारंटी मिली थी। ये ध्यान रखना चाहिए कि नाजियों का सत्ताधिकार न तो लोकप्रिय मत था, न ही किसी जन आंदोलन का परिणाम था। इससे भी बड़ी बात यह है कि मुसोलिनी द्वारा रोम में किए गए मार्च की तरह बर्लिन में कोई झूठा भी मार्च नहीं हुआ। हिटलर के हाथों सत्तांतरण राजतांत्रिक षड्यंत्र का परिणाम था, जैसा कि पहले बताया गया है। नाजी दल ने साम्यवादियों और सोशल डेमोक्रेटों के सम्मिलित मतों से कम मत पाए थे। नवंबर 1932 के चुनाव में इसे लगभग 600 स्थानों में से केवल एक सौ छियानवे स्थान मिले थे। तो भी जर्मनी के राष्ट्रपति वॉन हिंडेनबर्ग अठारह से 1934 ने उद्योगपतियों, बैंकरों, जुंकरों तथा सेना के इशारों पर हिटलर को चांसलर बना दिया। हिटलर 30 जनवरी 1933 को जर्मनी का चांसलर बना। उसने वीमर गणतंत्र के संविधान की शपथ ली। थोड़े ही समय में वीमर गणतंत्र का पूरा ढांचा ध्वस्त हो गया। हिटलर के चांसलर बनने के तुरंत बाद राइखस्टैग विघटित कर दी गई और 5 मार्च को नए चुनाव होने की घोषणा हुई। तो भी चुनाव के पहले आतंक फैला दिया गया। नाजियों के लिए Krupps, United Steel, IG Farben तथा अन्य बड़े उद्योगपतियों ने पैसा बहाया।
नाजियों द्वारा संगठित तूफानी दस्तों की व्यक्तिगत सेनाओं ने नाजीवाद के शत्रुओं को आतंकित किया। उनको पुलिस में महत्वपूर्ण पद दिए गए। नाजी विरोधियों के बड़े पैमाने पर हत्या हुई। रेडियो का उपयोग केवल नाजी प्रचार के लिए होने लगा। साम्यवादी दल के मुख्यालयों पर छापे पड़े तथा एक तथाकथित साम्यवादी आंदोलन की योजनाएँ खोजी गईं। 27 फरवरी 1933 को राइखस्टैग भवन पर आग लगा दी गई और बल्गेरियाई नेता दिमित्रोव समेत कम्युनिस्ट नेताओं पर आरोप लगाया गया। राइखस्टैग पर आग नाजियों ने इसलिए आग लगाई थी ताकि वो साम्यवादियों को उत्तरदायी ठहराकर दबा सके। पुलिस ने एक अध पगले वॉन डर लुक्ते नाम, नामक डच को गिरफ़्तार किया और यहाँ तक कि फांसी तक दे दी। 28 फरवरी को नागरिक स्वतंत्रताएँ छीन ली गई। चुनाव इस आतंक के मध्य हुए थे, फिर भी नाजी केवल छह स्थानों में दो सौ अट्ठासी स्थान प्राप्त कर सके। राष्ट्रवादियों के साथ उनका सूक्ष्म बहुमत था। इसके तुरंत बाद राइखस्टैग के साम्यवादी सदस्य गिरफ़्तार कर लिए गए और संसद ने हिटलर को असीम अधिकार दे दिए। 23 मार्च 1933 को वो वीमर संविधान निरस्त करने में सफल हो गया। इसके पश्चात समस्त राजनीतिक दल प्रतिबंधित हो गए तथा सोशल डेमोक्रेटिक दल, साम्यवादी दल, श्रमिक संघ के नेता और अन्य नाजी विरोधी यंत्रणा शिविरों में भेज दिए गए। इसी बीच तूफानी दस्ते के एक समूह के नेता अर्नेस्ट रोहेम ने क्रांतिकारी समाज सुधारों की मांग की ओर सेना में हिस्सेदारी चाहिए। उनको समाप्त करना पड़ा। 30 जून 1934 को वो तूफानी दस्ते एसए के 150 अन्य नेताओं के साथ मार डाला गया। इन हत्याओं के बाद ही सैकड़ों ऐसे नाजियों की हत्याएँ शुरू हो गई, जिन्हें हिटलर विश्वस्त नहीं मानता था। अगस्त में हिंडेनबर्ग की मृत्यु हुई और हिटलर 2 अगस्त 1934 को तीसरे रिख का फ्यूहरर नेता भी घोषित कर दिया गया। प्रत्येक सैनिक अधिकारी को एक शपथ लेनी पड़ती थी, जिसमें राष्ट्र अथवा संविधान के प्रति नहीं, अपितु राष्ट्र अध्यक्ष तथा उच्चतम कमांडर के रूप में हिटलर के प्रति पूर्ण अधीनता की शपथ लेनी होती थी। ये शपथ इस प्रकार थी। मैं ईश्वर की कसम खाकर ये पवित्र शपथ लेता हूँ। मैं जर्मन रिख तथा जनता के फ्यूहरर तथा सशस्त्र सेना के सुप्रीम सेना एडोल्फ हिटलर को शर्त विहीन समर्पण करता हूँ और एक वीर सिपाही की तरह अपने जीवन का किसी भी समय समर्पण करने को तत्पर रहूँगा। देश के उच्चतम जज ने घोषित किया, फ्यूहरर की इच्छा ही विधि और संविधान है। अब जर्मनी तीसरा रिख घोषित कर दिया गया, जिसके 2000 वर्ष तक चलते रहने की हिटलर ने भविष्यवाणी की। संगठित बर्बरता का काल आ गया था। फांसीवाद की इटली और जर्मनी में सफलता न केवल इन दो देशवासियों के लिए विनाशकारी थी, अपितु संपूर्ण यूरोप और विश्व के अन्य कई भागों के लिए विनाशकारी थी। कुछ ही वर्षों में विशाल सैन्य तंत्र उठ खड़ा हुआ, जिसका मुक्त उपयोग यूरोप और विश्व में हुआ। इस महाद्वीप की बहुसंख्यक जनता की स्वाधीनता और स्वतंत्रता समाप्त हो गई और यूरोप का बड़ा भाग शमशान और गुलाम शिविरों में बदल गया।
नाजीवाद को राजनीतिक तथा सामाजिक अमानवीयकरण का प्रतिपादक कहा जाता है। ये संस्कृति व सभ्यता की समाप्ति का एक प्रत्ययन था। निर्बलों की समाप्ति राज्य नीति हो गई और सहस्त्रों वृद्ध और बीमार जर्मन क्रूरतापूर्वक मार डाले गए। नाजियों का यहूदियों के प्रति व्यवहार विशेष ध्यान देने योग्य है। 1935 में सभी यहूदी जर्मन नागरिकता से वंचित कर दिए गए। इसी के तुरंत बाद वो सभी व्यवसायों से वंचित कर दिए गए। नाजी सेमेटिक विरोध का चरमोत्कर्ष अंतिम मुक्ति में होता है, जिसका अर्थ न केवल जर्मनी से अपितु जर्मनी अधिकृत सभी स्थानों से यहूदियों की समाप्ति से है। जर्मनी और जर्मन अधिकृत प्रदेशों के 80 लाख यहूदियों में 60 यहूदी मारे डाले गए। यहूदी और अन्य राजनीतिक शत्रुओं की समाप्ति हेतु स्थापित मृत्यु शिविरों की भयंकरता अवर्णनीय है। नाजियों का महिलाओं के प्रति दृष्टिकोण शत्रुतापूर्ण था। उनको शिक्षा, संस्कृति, राजनीति अथवा अन्य दायित्वों से मुक्त कर दिया गया। नाजी सिद्धांतकार रोजेनबर्ग ने लिखा है, जर्मन महिलाओं का एकमेव दायित्व बच्चे पैदा करना है तो भी जबकि महिलाओं को अधिक संतान पैदा करने को कहा जा रहा था ताकि वो सिपाही बन सकें। सहस्त्रों राजनीतिक रूप से अविश्वसनीय महिलाओं को अपमानित करने के लिए बंधया कर दिया गया। नाजियों का संस्कृति विरोध असीमित था। एक नाजी नेता ने कहा, जब मैं विश्व संस्कृति की याद करता हूँ, मेरा ध्यान रिवॉल्वर के सेफ्टी कैच पर चला जाता है। सत्ताधिग्रहण उपरांत नाजियों का पहला कार्य पुस्तकें जलाना था। मई 1933 में बर्लिन विश्वविद्यालय तथा अन्य नगरों में विशाल मात्रा में आग लगाई गई, जिसमें उन्मादी नाजियों ने विश्व तथा जर्मन संस्कृति की श्रेष्ठतम कृतियों को झोंक दिया। नाजी शासन की संपूर्ण अवधि में एक भी प्रतिभाशाली साहित्यिक कृति प्रकाश में नहीं आई। श्रेष्ठतम साहित्यकारों तथा चित्रकारों को जेल में डाल दिया गया तो भी जबकि ये अत्याचार डाए जा रहे थे। नाजीवाद की विजय के जिम्मेदार एकाधिकार समृद्ध होते गए, छोटे धंधे बंद कर दिए गए और एकाधिकार कंपनियाँ सुदृढ़ की गई। राष्ट्रीय आय में वेतन की हिस्सेदारी तीन दशमलव तीन प्रतिशत तक गिर गई और डिविडेंड तथा मुनाफे में साझेदारी नौ दशमलव दो प्रतिशत तक बढ़ गई। मृत्यु शिविरों में स्थापित उद्योगों समेत उद्योगपति नाजी व्यवस्था के इतने अभिन्न अंग हो गए थे कि युद्ध समाप्ति के उपरांत उन पर भी मानवीयता के विरुद्ध अपराध करने का आरोप लगाया गया और मित्र राष्ट्रों ने जनतांत्रिक जर्मनी को सुस्थापित करने की दिशा में जर्मन एकाधिकारियों की समाप्ति को मुख्य ध्येय घोषित किया। फिर भी तीसरा रिक एक हज़ार वर्ष तक जीवित न रहा। ये 1945 में समाप्त हो गया। पहले तो नाजी सेनाओं ने लगभग संपूर्ण यूरोप को चल डाला। 1942 के पश्चात प्रत्यावर्तन प्रारंभ हुआ और 30 अप्रैल 1945 को जब सोवियत सेनाएँ बर्लिन पहुँच गई थीं और हिटलर के मुख्यालय से केवल कुछ मील दूर थीं, हिटलर ने स्वयं को गोली दागकर समाप्त कर दिया। 7 मई 1945 को जर्मन सेनाओं के बिना शर्त समर्पण पर हस्ताक्षर हुए।
में नाजीवाद के उत्थान के कारण। राष्ट्रवादी समाजवादी दल के उत्थान का एक मुख्य कारण तथा जर्मनी की एक मुख्य कठिनाई इस बात से थी कि वर्सलिस संधि आरोपित थी और परिणाम स्वरूप उन सभी लोगों को जिन्होंने शांति से समझौता कर लिया था, विशेषकर गणतंत्र उसके नेता, यहूदी, मार्क्सवादी तथा तथाकथित व्यवस्था को राष्ट्र की पीठ पर छुरा झोंकने वाले के रूप में निंदित किया गया। राज्य को पुरानी पुरानी व्यवस्था बदलने वाला नारा नाजियों का सुविधाजनक चाबुक हो गया, जिससे वो संधि के खिलाफ सशक्त तीखा आक्रोश तथा इसके सहयोगियों के प्रति घृणा पैदा कर सकते थे। नाजियों ने प्रचार के महत्व को पूरी तरह समझा और हिटलर ने खुद कहा था कि प्राचीन विज्ञान नहीं है, इसलिए संप्रेषण भावना की ओर होना चाहिए तथा तथाकथित बुद्धि से इसका सीमित संबंध होना चाहिए। इसलिए नाजी प्रचार द्वारा दक्षतापूर्वक प्रचारित भावपरक उद्घोषणाओं को जर्मनी की विशाल संख्या ने तुरंत ग्रहण कर लिया। नाजियों को जनता की सही आवश्यकताओं की समझ थी, इसलिए इसके कार्यक्रम जानकर ही अस्पष्ट रखे गए ताकि नाजी वक्ता प्रत्येक को कुछ न कुछ दे सके। जनता को इसकी आश्वस्ति दी गई कि घृणित वीमर गणतंत्र को प्रतिस्थापित करने वाली तीसरी रिख बहुत कुछ स्वर्णिम देश जैसी होगी, जिसके हिटलर फ्यूहरर या महिसा होंगे। फरवरी 1920 में गोटफ्रीड फीडर द्वारा तैयार की गई नाजी कार्यक्रम की रूपरेखा अस्पष्ट होने के साथ कुछ स्थानों पर स्पष्ट विरोधी भी थे, किंतु जोर मुख्यतः वर्तमान पर था। इस कार्यक्रम के 25 सूत्र थे। इसकी प्रकृति बहुत ज्यादा मांग पत्र जैसी थी। हम उन सबको नहीं देंगे, केवल कुछ महत्वपूर्ण प्रकार इस प्रकार हैं। एक महान संसार में आत्मनिर्णय के अधिकार के साथ समस्त जर्मनी का संघ, वर्सलीज और संत जर्मेन की संधि को भंग करना, सभी जर्मनों के पोषण हेतु पर्याप्त भूमि व प्रदेश, अतिरिक्त जर्मनों के लिए स्थान, केवल नार्डिक रक्त वालों को जर्मन नागरिकता, सभी गैर जर्मन और यहूदी, मार्क्सवादी सोशल डेमोक्रेट समेत समस्त उन सबका निष्कासन जो कोई पितृभूमि नहीं मानते, संसदीय शासन पद्धति का विरोध, सभी नागरिकों के समान अधिकार, कर्तव्य, समस्त अनार्जित आय की समाप्ति, राज्य द्वारा वृद्धों की सुरक्षा और नागरिकों के स्वास्थ्य का विकास, व्यवसायिक सेना की समाप्ति, जर्मनी के हाथ में ही प्रेस, जर्मन मानसिकता पर दुष्प्रभाव डालने वाली प्रवृत्ति की कला और साहित्य पर प्रतिबंध, व्यक्तिगत कल्याण पर सामान्य कल्याण की वरीयता, इन सब कार्यक्रमों के क्रियान्वयन हेतु सशक्त केंद्रीय शासन। नाजी दल की निश्चित विदेश नीति थी। इसका सर्वप्रथम लक्ष्य राजनीतिक आर्थिक परतंत्रता से जर्मनों की मुक्ति था। नाजिया के लिए फ्रांस मुख्य शत्रु था। यहूदियों की आर्थिक शक्ति के कारण ब्रिटेन को भी जर्मनी का एक शत्रु समझना चाहिए। अतिरिक्त जनसंख्या के निवास के लिए यूरोप में पूर्व को ही उचित स्थान है। अतएव जर्मनी का रूस से संघर्ष अटल है। इस प्रकार नाजियों के लिए जटिल यूरोपीय समस्याओं का एकमेव निदान था जर्मन मिटेल यूरोपा के साथ एक नार्डिक यूरोप। स्ट्रॉसबर्ग से मीमेल तक, यूपीन से प्रेग और लाइबाख तक जर्मन राष्ट्रीय नस्लवादी राज्य।
हेर फीडर के शब्दों में सभी जर्मन रक्त के लोग, चाहे वो डेनिश, पॉलिश, चेक, इटालियन अथवा फ्रांसीसी, किसी भी शासन में रहते हों, जर्मन रिख भी संगठित हो। और इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए शांतिपूर्ण प्रयास पूर्णतया अर्थहीन है, क्योंकि पुरुष के लिए युद्ध क्षेत्र वही है जो महिलाओं के लिए मातृत्व है। राइखस्टैग ने बहुदलीय प्रथा तथा उनके पारस्परिक संघर्षों के परिणाम स्वरूप वीमर गणतंत्र की संसदीय तथा प्रथा अत्यंत तनावग्रस्त हो गई थी। उन्नीस सौ उनतीस से 1931 के विश्वव्यापी अर्थ संकट से विकासमान जाल ने स्थिति को और उलझा दिया। ब्रूनिंग सरकार 1930 से 1932 में सामने आई और इन जटिल और स्पष्टतया असाध्य समस्याओं का सामना न कर सकी। ब्रूनिंग वीमर संविधान में प्रदत्त आपातकालीन आदेश आज्ञाओं का प्रयोग करने के लिए विवश हुआ। इन ढाई वर्षों बाद राइखस्टैग तीन बराबर विघटित हुई। 1932 में एक राष्ट्रपति समेत तीन चुनाव संघर्ष हुए। इन सबसे राजनीतिक अस्पष्टता को बढ़ावा मिला। इन अत्यधिक चुनाव संघर्षों ने लफाज वक्ताओं को सीमाहीन अवसर दिया, जिन्होंने जनभावना को उभारने के लिए सभी संभाव्य रणनीतियों का प्रयोग किया। नाजी प्रचार जोरदार होता था। प्रत्येक चुनाव से वामपंथी व दक्षिणपंथी दोनों प्रकार के अतिवादियों को लाभ मिलता रहा, जिसका स्पष्ट संकेत 4 सितंबर 1930 और मार्च 1933 के मध्य राइखस्टैग की अध्यक्षता हेतु चार चुनाव के परिणामों से होता है। नीचे एक तालिका प्रदर्शित की जा रही है। एक, राष्ट्रवादी समाजवादी नाजी दल एनएसडीएपी सितंबर 1930 107 जुलाई 1932 230 नवंबर 1932 एक सौ छियानवे, मार्च 1933 288 साम्यवादी केपीडी सितंबर 1930 77 जुलाई 1932 नवासी, नवंबर 1932 100 मार्च 1933 इक्यासी। तीन, सोशल डेमोक्रेट एसपीडी सितंबर 1930 एक सौ तिरालीस, जुलाई 1932 133 नवंबर 1932 121 मार्च 1933 120 जर्मन राष्ट्रवादी डीएनवीपी सितंबर 1930 41 जुलाई 1932 सैंतीस, नवंबर 1932 बावन, मार्च 1933 बावन। पाँच, Catholic and Bavarian People's Party Z BVP सितंबर 1930 सैतालीस, सतासी, सॉरी, जुलाई 1932 सत्तानवे, नवंबर 1932 नब्बे, मार्च 1933 बयानवे। छः अन्य, सितंबर 1930 बहत्तर, जुलाई 1932 ग्यारह, नवंबर 1932 बारह, मार्च 1933 सात।
सात, राइखस्टैग की योग्य शक्ति, सितंबर 1930 527, जुलाई 1932 599, नवंबर 1932 571, मार्च 1933 640। फिर भी एक तथ्य काफ़ी आश्चर्यजनक है। नाजी दल अपने सुसंबद्ध और सुसंचालित प्रचार तंत्र के बावजूद राइखस्टैग अथवा मतदाताओं के कभी मध्य कभी भी स्पष्ट बहुमत नहीं प्राप्त कर सका। इसलिए यदि नाजियों और उनके नेता हिटलर के हाथ में सत्ता आई तो उसका कारण उनकी जनप्रियता नहीं, अपितु ये था कि उद्योगपतियों, जुंकरों द्वारा अधिकृत सरकार को लगा कि देश में राष्ट्रीय स्थिरता केवल हिटलर व उनके अनुयायियों द्वारा ही आ सकती है। हिंडनबर्ग ने जिसके जल्द ही 1932 हिटलर को हराकर राष्ट्रपति पद प्राप्त किया था, तिरपन प्रतिशत मत प्राप्त किए थे, जबकि चरम पर पहुँचे राजनीतिक और आर्थिक तनाव के कारण हिटलर को सैंतीस प्रतिशत मत मिले थे। फिर भी हिंडनबर्ग ने रिख बहिशर मंत्रिमंडल, सैनिक मंत्रिमंडल के साथ ही उद्योग और कृषि दोनों के बड़े स्वामियों के दबाव में आकर 31 मई 1932 को ब्रूनिंग सरकार का पदच्युत किया तथा फ्रांज वॉन पेपिन 1876 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक प्रसियन लैंडटैग यानी संसद का 1912 से 1932 तक डिप्यूटी को, जो कि उस समय दक्षिणपंथी मध्य मार्गी था, राष्ट्रीय एकाग्रता की सरकार बनाने को निमंत्रित किया। पेपिन ने अपने मंत्रिमंडल में जनरल वॉन श्लेसियर की सुरक्षा का इंचार्ज बनाया। जनरल धुर प्रतिक्रियावादी था, जिसका रिख शिवहर सेना में कठोर नियंत्रण था। पेपिन को उसके सहयोग पर बहुत निर्भर रहना पड़ता था, इसलिए पेपिन की सरकार को जनता के बीच उचित ही पेपिन श्लेसियर प्रशासन के नाम से जाना गया। यद्यपि इस शासन में कोई नाजी नहीं था, फिर भी नाजियों से उनका अनौपचारिक समझौता था कि वो प्रशासन का विरोध नहीं करेंगे। नाजियों की आतंकवादी गतिविधियाँ तेज हो गई। वे एल्टोना जुलाई 17, 1932 में साम्यवादियों से खुलेआम भिड़े। सरकार ने नाजियों की युद्धप्रियता की ओर ध्यान नहीं दिया। पेपिन श्लेसियर सरकार ने साम्यवादियों से खुली दुश्मनी उस समय दिखाई जबकि उसने जर्मनी के सबसे बड़े प्रदेश प्रशिया में ब्राउन की सरकार को इसलिए उलट दिया क्योंकि वो साम्यवादियों की अवैध और हिंसक गतिविधियों को रोक नहीं पा रही थी। आरोप निराधार था। वस्तुतः ये दंड इसलिए दिया गया क्योंकि प्रशियाई सरकार ने नाजी तूफानी दस्तों के प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगा दिया था। पेपिन श्लेसियर सरकार की नाजियों पर निर्भरता स्पष्ट थी। राइखस्टैग जल्द ही विघटित हुआ था और नए चुनाव होने थे। जैसा कि पहले दिए गए चुनाव परिणाम तालिका से स्पष्ट है, जुलाई चुनाव में नाजी राइखस्टैग में बहुमत नहीं पा सके थे। देश में दूसरा राजनीतिक गतिरोध प्रकट हुआ था।
यहाँ तक कि दोबारा राइखस्टैग के विघटन और नवंबर 1932 के चुनाव से भी गतिरोध समाप्त न हो सका। राष्ट्रवादी समाजवादियों ने पूर्ण बहुमत में न होते हुए भी एक सौ छियानवे स्थान पाए थे। पेपिन सरकार 17 अगस्त को ही जनरल श्लेसियर द्वारा प्रतिस्थापित हो चुकी थी। ये सरकार भी अधिक न बच सकी और 28 जनवरी 1933 को इसने त्यागपत्र दे दिया। इसके बाद पुनः राइखस्टैग विघटन और मार्च 33 के चुनाव हुए। चुनाव परिणाम नाजियों के हौसले बुलंद करने वाले थे। निरपेक्ष बहुमत न पाकर भी इसने दो सौ अट्ठासी स्थान प्राप्त किए। पेपिन जान गया था कि भविष्य में हिटलर के बिना कोई सरकार नहीं बन सकती, इसलिए उसने वार्ता शुरू की जिसे हिटलर ने तुरंत स्वीकार कर लिया। राष्ट्रपति हिंडनबर्ग पर अपने प्रभाव के कारण वो हिटलर के साथ नई अनुदारवादी नाजी सरकार बनवाने में सफल हुआ। यद्यपि एक बार हिंडनबर्ग ने हिटलर को घृणापूर्वक बोहेमियन सिपाही की संज्ञा से अभिहित किया, किंतु 30 जनवरी 1933 को हिटलर चांसलर और पेपिन वाइस चांसलर बनाए गए, तो भी पेपिन के जुलाई चौंतीस में सत्ता त्याग के साथ राष्ट्रीय समाजवादियों को साथ रखने का ये प्रयत्न असफल हो गया। अगस्त 1934 में हिंडनबर्ग की मृत्यु के बाद हिटलर ने राष्ट्रपति और चांसलर दोनों पद ले लिए और जर्मनी का तानाशाह बन बैठा। वीमर गणतंत्र के विघटनशील और अस्थिर ढांचे ने इस प्रकार विश्व की क्रूरतम तानाशाही को पथ प्रशस्त किया। अपने पैदा होने की परिस्थितियों तथा अपने विकास के घुटने भर वातावरण जिसमें वो अवमंदित हुआ को देखते हुए वीमर गणतंत्र का पतन स्वाभाविक था। वो कभी स्वतंत्र गणतंत्र के रूप में नहीं पनपा। वो अपने सम्मुख पड़े विशाल कार्यों से भी लड़ न सका। राजनीतिक, आर्थिक और ऐतिहासिक विकृतियों के अतिरिक्त वीमर गणतंत्र का राज्य तंत्र आपत्तिजन और मनोवैज्ञानिक विकृतियों का भी इस सीमा तक शिकार था कि वह सदैव बरकरार रहा, जबकि पहले वाली बीमारियाँ कुछ थोड़ी नियंत्रित भी हो जाती थी। हिटलर के सत्ता ग्रहण के थोड़ा पहले जर्मनी अपने अतीत की लूटों से आंशिक रूप से उबर चुका था। 1930 तक 1919 के बाद अधिकृत जर्मनी के यूरोपीय क्षेत्र का बड़ा भाग मुक्त हो चुका था। 1931 तक क्षतिपूर्ति के भारी दबाव से वो थोड़ा मुक्त हो चुका था। राष्ट्रों के मामलों में उसकी स्थिति लोकार्नो संधि 1925 द्वारा ठोस रूप में सुधर चुकी थी, जिसका वो एक हस्ताक्षरी संबंध में दूसरी शक्तियों के साथ उसकी समानता तक मान ली गई थी। इस प्रकार 1933 तक उसने लगभग ऐसे सभी बंधन तोड़ डाले थे, जिससे वर्सलीस की संधि ने अत्यंत अन्याय और घृणापूर्वक उसको बांधा था। इसलिए ये रहस्यमय तथा अविश्वसनीय दोनों है कि क्यों इस संगम पर प्रशासन की लगाम ऐसे उन्मादी के हाथ में चली गई, जिसके आरोहण ने न केवल अपनी पितृभूमि को, अपितु समग्र संसार को अकथनीय कष्टों में डाल दिया। प्रायः ये कहा जाता है कि हिटलर ने राष्ट्रों की सामान्य अधीनता ही जीता था, किंतु ये उचित व्याख्या नहीं है। इसके कारण और गहरे थे, जिन्हें कैटलबी ने बहुत साफ़ ढंग से एकत्रित किया। कुछ ने इसका इसलिए अनुमान लगाया क्योंकि वो जनता पर फैलाए गए अब तक के सबसे अधिक शक्तिशाली तथा अनकथ प्रचार के शिकार थे।
कुछ ने इसलिए क्योंकि और निर्धनता के अतिरिक्त और कोई विकल्प शेष न था। कुछ ने इसलिए क्योंकि मार्ग को वो देख ना पाए, ना ही घटना चक्र को समझ सके, क्योंकि वो बाढ़ में बह से गए, क्योंकि वो मानते थे कि अंत में दायित्व से उन्हें उदारता आएगी तथा हिंसात्मक समाप्त हो जाएगी। उन्होंने उसकी अधीनता इसलिए ग्रहण की क्योंकि उसने जर्मनी में नई सुझाए एकता तथा व्यवस्था और अनुशासन पैदा किया, जो वीमर गणतंत्र के अंतर्गत न हो सका। यद्यपि उसने घटिया तरीके सुझाए, किंतु उसने कई वास्तविक समस्याओं को पकड़ा। उसके सशस्त्रीकरण अभियान ने बेरोजगारी दूर की। उसने यद्यपि प्रेम के द्वारा नहीं, फिर भी भय के द्वारा ही यूरोपीय राष्ट्रों में सम्मानप्रद स्थान वापस दिलवाया। उसने वर्सली संधि की श्रृंखलाएँ तोड़ी और कुछ समय तक वह विदेशी अभियानों से लूट की ताज़ा किश्तें लाता रहा। सबके ऊपर उन्होंने अपना हृदय हिटलर पर इसलिए न्यौछावर किया क्योंकि ऑस्ट्रेलियाई होते हुए भी दृढ़ता और उन्मादपूर्वक जर्मनी के संचित राष्ट्र अभिमान और साम्राज्यवाद को स्वर दिया, जबकि समाजवादी उदारवादी तथा डेमोक्रेट निश्चित रूप से बाहरी मामलों पर बोले, जो कि उनके राष्ट्रीय हितों के विरुद्ध भी हो सकती थी। इसलिए वो शासन के अमानवीयकरण, अत्याचार, निरंकुशता, फूहड़पन और आतंक को भूल गए। उन्होंने यंत्रणा और तथा मृत्यु शिविरों, गेस्टापो, पुस्तकों की होली और कष्टों को स्वीकार किया, जो कि किसी भी मामले में उनको विकृत मानसिक भावनाओं के बहुत अधिक विरुद्ध नहीं थे। पाठ चौदह, जर्मनी में नाज़ीवाद समाप्त होता है।